Observing the armies on the battlefield of Kurukshetra.
धृतराष्ट्र उवाच। धर्मक्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेत युयुत्सवः मामकः पांडव चैव किं अकुर्वत संजय। धृतराष्ट्र ने कहा, हे संजय, जब मेरे पुत्र और पांडु के पुत्र युद्ध की इच्छा से कुरुक्षेत्र के तीर्थस्थल पर एकत्र हुए तो उन्होंने क्या किया? तात्पर्य Bhagwat गीता व्यापक रूप से पढ़ा जाने वाला आस्तिक विज्ञान है। गीता महात्म्य, गीता की महिमा में संक्षेपित किया गया है। इसमें कहा गया है कि व्यक्ति को Bhagwat गीता को किसी ऐसे व्यक्ति की मदद से बहुत जांच पड़ताल से पढ़ना चाहिए जो श्री कृष्ण का भक्त है और व्यक्तिगत रूप से प्रेरित व्याख्याओं के बिना इसे समझने का प्रयास करना चाहिए। स्पष्ट समझ का उदाहरण Bhagwat गीता में ही है, जिस तरह से अर्जुन ने उपदेश को समझा है, जिसने गीता को सीधे भगवान से सुना था। यदि कोई इतना भाग्यशाली है कि वह शिष्य उत्तराधिकार की उस पंक्ति में प्रेरित व्याख्या के बिना Bhagwat गीता को समझ सके, तो वह वैदिक ज्ञान के सभी अध्ययनों और दुनिया के सभी धर्म ग्रंथों से आगे निकल जाता है। Bhagwat गीता में वह सब मिलेगा जो अन्य ग्रंथों में निहित है, लेकिन पाठक को ऐसी चीजें भी मिलेंगी जो अन्यत्र नहीं मिलती हैं। यही गीता का विशिष्ट मानक है। यह उत्तम है आस्तिक विज्ञान क्योंकि यह सीधे भगवान श्री कृष्ण द्वारा बोला गया है। धृतराष्ट्र और संजय द्वारा चर्चा किए गए विषय, जैसा कि महाभारत में वर्णित है, इस महान दर्शन के लिए मूल सिद्धांत हैं। ऐसा समझा जाता है कि यह दर्शन कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र में विकसित हुआ, जो वैदिक युग के प्राचीन काल से एक पवित्र तीर्थ स्थान है। यह भगवान द्वारा तब कहा गया था जब वह मानव जाति के मार्गदर्शन के लिए इस ग्रह पर व्यक्तिगत रूप से मौजूद थे। धर्म क्षेत्र शब्द एक स्थान जहां धार्मिक अनुष्ठान होते हैं। प्रदर्शन महत्वपूर्ण है क्योंकि कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र में भगवान का परम व्यक्तित्व अर्जुन के पक्ष में मौजूद था। कौरवों के पिता धृतराष्ट्र अपने पुत्रों की अंतिम विजय की संभावना को लेकर अत्यधिक सशंकित थे। संदेह होने पर उन्होंने अपने सचिव संजय से पूछा, उन्होंने क्या किया? उन्हें विश्वास था कि उनके दोनों पुत्र और उनके छोटे भाई पांडु के पुत्र युद्ध के लिए निर्धारित युद्ध के लिए कुरुक्षेत्र के उस मैदान में इकट्ठे हुए थे। फिर भी उनकी पूछताछ महत्वपूर्ण है।
वह चचेरे भाई बहनों के बीच समझौता नहीं चाहता था और वह युद्ध के मैदान में अपने बेटों के भाग्य के बारे में आश्वस्त होना चाहता था। चूंकि युद्ध की योजना कुरुक्षेत्र में लड़ने की थी, जिसका उल्लेख वेदों में कहीं और स्वर्ग के निवासियों के लिए भी पूजा स्थल के रूप में किया गया है, धृतराष्ट्र युद्ध के परिणाम पर पवित्र स्थान के प्रभाव के बारे में बहुत भयभीत हो गए। वह अच्छी तरह से जानता था कि इसका अर्जुन और पांडु पुत्रों पर अनुकूल प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि स्वभाव से वे सभी गुणी थे। संजय व्यास के छात्र थे और इसलिए व्यास की दया से संजय धृतराष्ट्र के कक्ष में रहते हुए भी कुरुक्षेत्र के युद्ध क्षेत्र की कल्पना करने में सक्षम थे। और इसलिए धृतराष्ट्र ने उनसे युद्ध के मैदान की स्थिति के बारे में पूछा। पांडव और धृतराष्ट्र के पुत्र दोनों एक ही परिवार के हैं, लेकिन यहाँ धृतराष्ट्र के दिमाग का खुलासा किया गया है। उन्होंने जानबूझकर केवल अपने पुत्रों को कौरव होने का दावा किया और उन्होंने पांडु के पुत्रों को पारिवारिक विरासत से अलग कर दिया। इस प्रकार कोई भी अपने भतीजों, पांडु के पुत्रों के साथ अपने संबंधों में धृतराष्ट्र की विशिष्ट स्थिति को समझ सकता है। जैसे धान के खेत में अनावश्यक पौधों को हटा दिया जाता है, वैसे ही इन विषयों की शुरुआत से ही यह उम्मीद की जाती है कि कुरुक्षेत्र के धार्मिक क्षेत्र में, जहां धर्म के पिता श्री कृष्ण मौजूद थे, धृतराष्ट्र के पुत्र दुर्योधन और अन्य जैसे अवांछित पौधों का सफाया हो जाएगा और युधिष्ठिर के नेतृत्व में पूरी तरह से धार्मिक व्यक्तियों को भगवान द्वारा स्थापित किया जाएगा। यही महत्व है धर्मक्षेत्रे और कुरुक्षेत्रे शब्दों का, उनके ऐतिहासिक से अलग और वैदिक महत्व।